नमस्कार दोस्तों, मैं किशन आप सबका स्वागत करता हूं। ईरान ने दुनिया को हैरान कर दिया है और उन्होंने पहला अपना एक aircraftcarrier प्रदर्शित किया है जिसका नाम Shahid Bagheri है और ये जो aircraftcarrier है वो स्टेल्थ ड्रोन का इस्तेमाल करेगा। ईरान की मीडिया ने अपने aircraftcarrier Shahid Bagheri का फुटेज भी सोशल मीडिया पर प्रदर्शित किया है, जो कि उनकी रिवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स के द्वारा इस्तेमाल किया जाएगा, खास करके ड्रोन ऑपरेशन के लिए। ईरान का दोस्तों ये जो aircraftcarrier है वो कहीं ना कहीं दोस्तों एक फॉरवर्ड बेस्ड शिप का रेफर्ड, यानी कि आप समझ सकते हैं कि संदर्भित रूप है। यानी कि दोस्तों इस जंगी पोत में रशियन कुजनेसोव क्लास और British Queen Elizabeth class aircraft carrier के समान एक एंगल्ड फ्लाइट डेक और स्की जंप लॉन्च सिस्टम है। दरअसल दोस्तों अब आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि ईरान ने ऐसा कैसा करके दिखाया। दरअसल दोस्तों ईरान ने एक कमर्शियल कंटेनर शिप का इस्तेमाल किया और काफी कम बजट में इसे उन्होंने एक aircraftcarrier का रूप दे दिया। यही नहीं, इसके अलावा एक और कंटेनर जहाज पर भी काम किया जा रहा है जो कि ड्रोन ऑपरेटिंग प्लेटफॉर्म होगा, जिसका नाम शाहिद महदवी है। यानी कि ईरान के पास आप देखेंगे कि दो aircraftcarrier जल्द ही होने वाले हैं। अब दोस्तों ये जो कन्वर्टेड कंटेनर जहाज हैं, इनका इस्तेमाल अगर aircraftcarrier के रूप में ईरान करता है तो ऑब्वियस सी बात है इससे इनके प्रदर्शन यानी कि परफॉर्मेंस में काफी गंभीर समस्याएं सामने आ सकती हैं, खास करके युद्ध की स्थिति में। यानी कि अगर युद्ध की स्थिति में ईरान को अगर कोई नुकसान पहुंचता है या उसके aircraftcarrier को नुकसान पहुंचता है तो वो फिर इनको दोबारा ठीक नहीं कर सकता। हालांकि दोस्तों ये जो aircraftcarrier ईरान के द्वारा जो जुगाड़ से बनाया गया है वो किसी भी अनमैन्ड एरियल ऑपरेशन के लिए काफ़ी बेहतर प्लेटफॉर्म माना जा सकता है, खास करके ईरान का शाहद 191 स्टेल्थ ड्रोन के बारे में बात की जाए तो। दरअसल दोस्तों ईरान की सरकार ने 1970 के दशक से ही अपनी नौसेना की शक्ति को बढ़ाने का प्रयास शुरू कर दिया था। हालांकि 1970 में दोस्तों ईरान की प्लानिंग थी कि वो हैरियर जंप जेट के साथ साथ ब्रिटिश इनविंसिबल क्लास कैरियर का अधिग्रहण करे, लेकिन 1979 में ईरान में जो पहलवी राजवंश था उसका पतन हो गया, जिसकी वजह से उन्हें अपने डिफेंस की क्षमता में जो खर्चा करना था उसमें कटौती की गई। लेकिन हाल ही के दशकों में अगर आप देखें तो ईरान ने नौसेना के बजाय रिवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स ने विदेशों में अपनी जिम्मेदारी संभाली है, जिसमें कि ड्रोन ऑपरेशन मध्य पूर्व यानी कि मिडिल ईस्ट में अभियानों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते आए हैं, खासकर कि सीरिया में सीरियाई और रशिया सेनाओं के साथ आतंकवाद विरोधी अभियानों का समर्थन करने में इनका बड़ा रोल रहा है। दरअसल दोस्तों अब ईरान की जो रिवोल्यूशनरी गार्ड कोर है, अब वो अपने इस बड़े aircraftcarrier से अपनी फ्लीट में मौजूद ड्रोनों को ऑपरेट करना चाहती है, जिसमें कि एडवांस स्टेल्थ डिजाइन भी शामिल है, जिन ड्रोन्स का इस्तेमाल स्ट्राइक भूमिकाओं के लिए बड़े पैमाने पर किया गया है। 2018 में दोस्तों इजरायली हवाई क्षेत्र में एक टोही अभियान शुरू किया गया था ईरान के द्वारा, जहां ईरान का सेगा स्टेल्थ ड्रोन ने रडार से बचने में ये कामयाब रहा। इसे इजराइल के पैट्राइट एयर डिफेंस सिस्टम के द्वारा शूट डाउन नहीं किया गया। लेकिन दोस्तों अगर इसी तरीके के जो ड्रोन्स हैं उनका इस्तेमाल aircraftcarrier पर किया जाता है तो जो स्टेल्थ ड्रोन होते हैं आप सब जानते हैं कि लंबी दूरी तक काफ़ी दूर लक्ष्यों के खिलाफ हमले कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर दोस्तों ईरान के साथ एक और प्रॉब्लम है, वो है कि भले इनके पास ये जुगाड़ वाला नया aircraftcarrier आ जाए, लेकिन इनके पास अभी फ्रिगेट्स और जो डिस्ट्रॉयर्स है, जिन्हें कि मॉडर्न सरफेस कॉम्बैट शिप्स कहा जाता है, वो नहीं है, जो कि उनके दुश्मनों के द्वारा आसानी से इनके aircraftcarrier को निशाना बना सकती है। यानी पूरी तरीके से इनका aircraftcarrier असुरक्षित रहेगा। दूसरी तरफ अगर चाइना और अमेरिका की बात की जाए तो, इवन भारत की भी बात की जाए तो, सारी नौसेनाएं एक मल्टी लेयर्ड एयर डिफेंस के साथ अपने एयरक्राफ्ट कैरियरों की रक्षा के लिए डिस्ट्रॉयर्स पर निर्भर होती है। लेकिन फिर भी ईरान के जज्बे को मानना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों aircraftcarrier से ईरान अगर इन ड्रोन्स को ऑपरेट करता है तो इससे वो वेस्ट, तुर्की या फिर इजराइल समर्थित जो विद्रोही समूह हैं उनका मुकाबला करने के लिए सीरिया और सूडान जैसे जो उनकी मित्र देशों की सरकार है उनका एक महत्वपूर्ण सपोर्ट कर सकता है। अब दोस्तों ये जो नया aircraftcarrier है वो ईरान की रेवोल्यूशनरी गार्ड कोर के लिए इस तरीके के ऑप्शंस का और विस्तार करते हैं। अब ये कहा जा रहा है कि ईरान का जो Shahid Bagheri और शाहिद महदवी aircraftcarrier होंगे, इन aircraftcarrier से Iran fixed wing carrier operation में अनुभव प्राप्त कर सकता है और एक बार अगर यह अनुभव उसको मिल जाता है तो उसकी स्ट्राइक क्षमता में एक बड़ा इजाफा हो जाएगा। साथ ही साथ इससे ईरान को एक बड़ा अनुभव भी मिलेगा, जिसके जरिए ईरान अपने जहाज निर्माण उद्योग को धीरे धीरे बढ़ा सकता है और उसमें विशेषज्ञता हासिल कर सकता है। लेकिन अब ये बात सामने आती है कि देखिए किस तरीके से एक aircraftcarrier को, जो कि बहुत ही सस्ता है, जो कि एक जुगाड़ से बनाया गया है, वो स्पेशली फाइटर जेट्स ऑपरेट करने के लिए नहीं है, बल्कि यहाँ से स्टेल्थ ड्रोन का इस्तेमाल किया जाएगा। तो ये वाकई में दोस्तों एक नया कॉन्सेप्ट दुनिया के सामने लाती है, क्योंकि दोस्तों अभी तक आपने देखा होगा कि aircraftcarrier से कई तरीके के मिशंस किए जा सकते हैं और aircraftcarrier को स्क्वाड करने के लिए भी सबमरीन्स, आपके फाइटर जेट्स, इसके अलावा हेलीकॉप्टर्स, फ्रिगेट्स और डिस्ट्रॉयर्स सब होते हैं। जो कैरियर बैटल ग्रुप अगर आपने देखा होगा तो आप समझ सकते हैं इस चीज़ को, किस तरीके से एक aircraftcarrier को प्रोटेक्ट किया जाता है। लेकिन दोस्तों जब aircraftcarrier केवल और केवल स्टेल्थ ड्रोन का इस्तेमाल करेगा तो ऑब्वियस सी बात है ये नुकसान तो बड़ा पहुंचा सकता है, हालांकि इसकी खुद की बचने की संभावना काफ़ी कम हो जाती है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर ईरान के जुगाड़ को तो मानना पड़ेगा, इससे काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है। आपके पास संसाधन नहीं है लेकिन आप अपने कॉन्सेप्ट से बहुत कुछ कर सकते हो। फिलहाल इस बारे में आपकी क्या राय है मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।